मालम सबको है कि जिन्दिगी बेहाल है फिर भी पूछेंगे और भाई लोग क्या हाल चाल है तो हम भी पूछ लेते हैं यार तो और भाई लोग क्या हाल चाल है अब देखो एक डारेक्ट मुद्द की बात करेंगी तो एक गेम जिसने मुझे एक पहचान दी जिसने मुझे साडक सोठा कर एक नाम दिया वो गैम आज खुद ही बंदू चुका है तो हाँ दुख तो लगता है लेकिन क्या ये दुख हमारे देश से बड़ा है अगर हाँ तो फिर रो यार लेकिन नहीं तो मूब ओन करना पड़ेगा देखो लॉजिकली बात करूँगा मैं हम अपनों को खो देते हैं और तब मूब ओन कर लेते हैं तो ये तो एक गैम है यार क्या इसके जाने से मूब ओन नहीं करोगे करना पड़ेगा यार तो आज आओ आपन मिलके एक साइडी बोलते हैं मैं चाहता हूँ कि मुझसे कोई नेक काम हो जाए मेरी हर एक सांस देश के नाम हो जाए तो भाई लोग हम है एक इंडियन और इंडियन का करतब है कि सबसे पहले अपने इंडिया के बारे में सोचे ना कि एक गैम के बारे में तो भाईया आपको नहीं पता होगा मैं बताता हूँ यार हमारे इंडिया में जो हमारे खोजी भाई है वो सच में यार डेली सहीद हो रहे है मजात नी करूँगा डेली उनकी लडाई हो रही है डेली सहीद हो रहे है तो भाई मानो, समझो और उनका साथ दो जब वो देश के लिए अपनी जान दे सकते हैं तो हम भी यार उनके लिए कुछ ना कुछ तो कुरुबान कर सकते हैं और इस बात में यार गवर्मेंट को दोस मत दो देखो गवर्मेंट अच्छी हो बुरी हो वो मुझे नहीं पता मैं किसी का सपोर्ट नहीं करता लेकिन हाँ यार देश के लिए जरूरी था देखो हर एक एप जो चाइना का है वो हो सकता भी यार कहीं न कहीं से आडाटा लेता हो अब देखो यार सारे एप डिलिट कर देगा और पबजी छोड़ देगा तो भी यार चाइना की सरकार क्या इतनी चूटिया है कि वो पबजी के पास नहीं जाएगी PUBG से बोलेगी ने कि भीजे तुम अपने users का data हमें दो बोलेगी यार मानू बात समझो उस बात को और वो data अगर share होने लगा तो भीजे बहुत बड़ी problem हो जाएगी तो समझो और थोड़ा सा compromise करो क्योंकि मुझे लगता है कि Tencent जो कि Chinese company है उससे PUBG अतना हक छीन लेगा यार क्योंकि भीजे देखो यार असली source असली income जो होती है वो India से ही होती है मानो यार ना मानो भीजा PUBG की 70-80% नहीं तो जादा स्यादा 50% तो income इंडिया से ही होती है और इंडिया के लोग अगर PUBG नहीं खेलेंगे तो कहां से चलेगा उनका तो भीजे समझ सकते हो और सोच सकते है उस बात को कि 90% chance है कि भीजे PUBG आएगा बापेस क्योंकि यार जो Tencent की partnership है वो भीजे 50-50 तो नहीं है यार कम से कम 10-20% बस है तो यार इतने में कुछ नहीं होता भाईया वो देगी मूँ में पईजा फेंके और Tencent से ले लेगी यार और Tencent नहीं भी देगा तो भी वो कुछ न कुछ कर लेगी क्योंकि यार उनका असली source भाईया इंडिया ही है तो घबराओ बिलकुल भी मत और रही बात की भाईया आएगा नहीं अगर तो यार कोई दिक्कत की बात नहीं है भाईया Call of Duty है उसने पूरी पार्टनर से खतम कर दी थी Tencent से तो भाईया वो बहुत समझदार था और तब खतम कर दी थी जब पहली बार PUBG बेंड हो रहा था लेकन PUBG वाले भाईया थोड़ा सा चूदिया निकले उनने हलके में लिया यह इस चीज़ को और नहीं की लेकन अब मेरे को सुनने में आ रहा है और मैंने कहीं पढ़ा प्रिभूम कि PUBG वाले Tencent से पार्टनर सेप लेके किसी और कंपनी को दे रहे है पर नई भी देंगे तो भाईया कोई दिक्कत नहीं है वक्त है बदलाओ का याद रखना वक्त है बदलाओ का और अपन सक्रीन में भाईया दूसरा गेम दिखाएंगे और उसमें इंटर्टेन्मन करेंगे और PUBG से जदा करेंगे मैं आपको प्रॉमिस करता हूँ कि भाईया उससे ज़्यादा मजा आने वाला है और लोजिकली लोजिकली इतनी देर से कर रहा हूँ तो एक और लोजिक सुन लो यार मीरा PUBG एक ऐसा गेम है जिसने भाईया हर एक गेम को फीका कर दिया था हर एक गेम की रोजी रोटी छीन दी थी बोला जाय तो तो यार मेरी सोच ये कहती है कि भाईया PUBG जब इंडिया से बेंड हुआ तो काफी कमपनिया भाईया बहुत ज़्यादा खुश हुई क्योंकि यार तीन साल के सफर में भाईया PUBG से हैवी गेम डिजाइन कर चुकी होगी कमपनियोंने पर वो उनको मौका मिलाने की भाईया वो लॉंच करने के बाद भी PUBG को टककर दे दें क्योंकि यार दुनिया PUBG वे जिती उनको भाईया कोई और गेम चाहिए नहीं था अभी के लिए आर मन को थोड़ा समगन कर लो और कभी कभी सही दो को नमन कर लो तो हाँ यार एक दो दिन भाईया भी PUBG के गेम आएंगे समें क्योंकि यार अपने पास कंटेंट रखे पड़े हैं लेकिन हाँ उसके बाद COD हो सकता है कि वो आए लेकिन आएगा जरूर तो घबराना बिलकुल मात देखो रात भर मेरे को भी लगा यार मूव ओन करने में मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ मैं बहुत रोया मला वैसा वाला नहीं रोया लेकिन हाँ बहुत इमोशनल था पर भी यह फिर ठीक हो गयार क्योंकि देखो मूव ओन करना पड़ेगा और मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ मेरी सिर्फ एक बात से आप भी मूव ओन कर सकते हो जरा सुनो उस बात को ध्यान से कि जब हम अपनों को खो देते हैं और अपने की बात कर रहा हूँ मैं बहुत बताना चाहता हूँ कि यार मेरा भया घर पबजी चल रहा था मजाक नहीं कर रहा सोर्स थी हमारा घर जिससे चल रहा था वो भीया पपजी है पर फिर भी मैं आर इतना दुखी नहीं लग रहा आपको क्योंकि मेरा मानना कि अगर भुरा होता तो अच्छा भी होता है तो अच्छा जरूर हो गयार कुछ ना कुछ और यूटूब जिन्दा बाद है भीया फिर से बनाएंगे और डायलोग फिर से बनाएंगे तमारा आ गया थो भोख लो थोड़ी सा हम सेर है फिर से से कार करेंगे वो एक डायलोग नहीं है कुछ देर की खामोसी है फिर सोर आएगा तुम्हारा सिर्फ बक्त आया है हमारा दोर आएगा क्योंकि हम PUBG वाले हैं और PUBG वाले जिगर रखते हैं और जिगर वालों का डर से कोई बास्ता नहीं होता हम बहां भी कदम रखते हैं कोई रास्ता नहीं होता तो भाई यह रखेंगे यार फ्री फायर में भी कदम कहीं न कहीं रखेंगे क्योंकि अपने